हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप खुश हैं, स्वस्थ हैं और मस्त हैं। और मैं sarla intuitive tarot reader में फिर से एक रीडिंग लेके आई हूँ और इस रीडिंग का थीम है कृष्णा ने आपके भाग्य में कौन सी ख़ुशियाँ लिखी हैं जो आपको मिलकर ही रहेंगी। मतलब मैं यहाँ पर डेस्टिनी की बात कर रही हूँ कि आपके जिस धर्म से भी हो आप यहाँ पर आप अपने धर्म से ले लेना, ठीक है, कि कुछ ना कुछ जैसे हमारी किस्मत में, हमारी डेस्टिनी में, हमारे भाग्य में कुछ ऐसी खुशियाँ हैं जो हमें मिलनी ही मिलनी है, ठीक है। चाहे वो आपका जैसे कहते हैं ना कि कर्मों का फल ले लो, आप कुछ भी कर सकते हो, कुछ भी सोच सकते हो आप अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। तो मेरा आज का रीडिंग का थीम यही है। और thank you thank you thank you so much video को लाइक करने के लिए, comments करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए। मैं रोज़ यहाँ पर पता है क्यों आप लोगों को thank you करती हूँ, क्योंकि मैं फील करना चाहती हूँ, मैं महसूस करना चाहती हूँ। मतलब रोज़ जो मुझे आप इतना प्यार देते हो ना, जब मैं thank you बोलती हूँ तो मैं महसूस करती हूँ उस प्यार को, इसीलिए ग्रेटिट्यूड क्यों इतना मायने रखता है, ओके। और आ, <laughs> मैं बता नहीं सकती मैं कितनी खुश हूँ आज, बहुत बहुत ज़्यादा, सिर्फ आप ही के प्यार, आपकी सपोर्ट की वजह से, ओके। और आपको करना क्या है, इसमें से एक पाइल चूज़ करना है, ठीक है। बिल्कुल पीस से, शांति से आप एक कार्ड, ये है pile number one and pile number two, इसमें से एक पाइल चूज़ करो, एक कार्ड आप चूज़ करो, ठीक है। अगर नहीं कर पा रहे हो, मैं हमेशा की तरह बोलती हूँ, नहीं कर पाते हो कोई दिक्कत नहीं है, आप पूरी रीडिंग देख लो, जो आपकी सिचुएशन से मैसेज रेजोनेट होते हैं उसे रख लेना है, नहीं तो उसे कोई और दूसरे मैसेज आपकी तरफ आते हैं तो उन्हें जाने देना है, ठीक है। और टाइमलेस रीडिंग है, जनरल रीडिंग है, पीके कार्ड रीडिंग है, तो आप इसे कभी भी देख सकते हो। जब भी आपके सामने ये वीडियोस आएगी तो समझो कृष्णा जी आपको कुछ ब्लेसिंग्स देने वाले हैं, कुछ आपको अचंभित हो सकता है। मुझे रीडिंग नहीं करी है मैंने अभी, आप ही के सामने करूंगी सब कुछ यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, ये है पाइल नंबर वन, मैं आपको क्लोज से दिखा देती हूँ। पाइल नंबर वन विक्ट्री, ठीक है, पाइल नंबर वन विक्ट्री। वीडियो को पॉज करके भी आप देख सकते हो, ठीक है। And pile number two community, pile number two, okay, pile number two pause करके भी आप देख सकते हो, ठीक है। और इसका टाइम मैं अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, वहां से आप देख लेना। सिर्फ टाइम को टच करना है, आपकी पाइल वहां पर आपके सामने खुल जाएगी। और जिसे भी पर्सनल रीडिंग चाहिए, मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, वहां से आप देख सकते हो, ओके। तो चलते हैं रीडिंग की तरफ। पाइल नंबर वन से कि कृष्णा ने आपके भाग्य में कौन सी खुशियां लिखी हैं जो आपको मिलकर ही रहेंगी, ठीक है।
मतलब मैं कोशिश करूँगी कि मैं डीपली जाऊँ और मेरी रीडिंग होती ही ऐसी कि तो मैं मैं अंदर तक ज़्यादा चली जाती हूँ। <laughs> वो आपको शब्दों से ही पता चलता होगा, ठीक है? तो थोड़ा सा समझने की कोशिश करना, ओके? क्योंकि मुझे फील हो रहा है अभी से। तो चलते हैं पाइल नंबर वन की तरफ। हाय पाइल नंबर वन, तो जिसने भी ये विक्ट्री का कार्ड चूज़ किया है उसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। और पाइल नंबर वन प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करना। और जैसे भी personal reading चाहिए, मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख सकते हो, ओके? और कृष्णा ने आपके भाग्य में वो कौन सी खुशियाँ लिखी हैं जो आपको मिल कर ही रहेंगी। पाइल नंबर वन, सबसे पहले जो मुझे आपकी एनर्जी यहाँ पर पिक कर रही हूँ वो यहाँ पर ये है कि आप अपने कृष्णा जिस धर्म से भी आप उनके बहुत नज़दीक हो, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा नज़दीक हो। आप उनकी ऊर्जा को, उनके प्यार को, उनकी ब्लेसिंग्स को बहुत अच्छे से भली भांति आप समझते हो। अगर नहीं हो तो फ्यूचर में आपको वो फील ज़रूर होगी वो चीज़ें, ठीक है, क्योंकि आप मतलब एक आप है ना, किसी भी आपके अंदर वो पॉजिटिविटी है, वो प्रेम है, वो एक एक पवित्रता को मैं महसूस कर रही हूँ कि जो आप है ना कोई भी पॉजिटिविटी को आप अपनी तरफ बड़ी अट्रैक्ट करते हो, बड़ी जल्दी अट्रैक्ट करते हो। पाइल नंबर वन, जैसे होता है क्या है ना कि जो जैसी सोल होती है, ठीक है, वो अपनी तरफ उन्हीं सब चीज़ों को अट्रैक्ट करती है, ठीक है, जैसे मैं और आप, है ना, <laughs> तो मिल रहे हैं ना। तो बस पाइल नंबर वन वही चीज़ हो रही है आपके साथ कि आप है ना, आपके अंदर वो पॉजिटिविटी है कि आप मतलब आप अच्छी चीज़ों को या अच्छे, आपके अंदर एक अच्छे उच्च विचार हैं, अच्छे विचार हैं आपके अंदर, जिसकी वजह से आपको जैसे कहते हैं ना कि कोई आपके प्रेम से या कोई आपकी भावनाओं से वंचित नहीं रह सकता। हाँ, लेकिन इतना मैं बता दूं पाइल नंबर वन आपके लिए कि जैसे अब ज़रूरी नहीं है कि जो नेगेटिव पर्सन होंगे, जिनके अंदर ब्लॉकेज हैं, वो आपसे, वो आपकी तरफ आएंगे ना, उनसे कभी कुछ मिलने का नहीं है आपको। मैं पहले आपको एक बात बता दूं, ठीक है, क्योंकि आप, आप आपका नज़रिया देखने का, हर चीज़ के आपके सोच विचार बड़े बड़े बहुत अलग हैं, ठीक है। पाइल नंबर वन, तो उस चीज़ को वहाँ पर समझने की कोशिश करना। ये जो आ, आपके भाग्य में कृष्णा ने कौन सी खुशियाँ लिखी हैं, भाग्य में ही लिखी हुई हैं, मतलब जो कोई भी हटा नहीं सकता, चाहे समय हो, चाहे सिचुएशन हो, चाहे कोई दूसरा क्यों ना हो, ये मिलनी ही मिलनी है। सबसे बड़ा जैसे कहते हैं ना कि कौन सी खुशी, सबसे बड़ी चीज आपकी खुशी क्या है, परमात्मा से, जो मुझे यहाँ पर अभी कार्ड मैंने शफल नहीं करे हैं, ठीक है, वो एक जो खुशी है ना कि आप अपने आप को अपने ईश्वर के, परमात्मा के आप बहुत नज़दीक आप देखना चाहते हो, महसूस करना चाहते हो, ठीक है। और एक, एक ऐसा, एक ऐसी खुशी को आप महसूस करना चाहते हो जो इस धरती पे रह के जो हर किसी को नहीं मिलती है, जो नामुमकिन है, आप, आपकी खुशी वही है। और मैं सच बताऊं पाइल नंबर वन, वो खुशी आपको मिलेगी। और वो खुशी कहाँ है? परमात्मा के पास। आपको विक्ट्री, सफलता, और ये सफलता ऐसे छोटे-छोटे कामों में नहीं मिलेगी आपको। जो आप भी, आप अपनी जर्नी में, आप अपनी लाइफ में, मैं डेस्टिनी की बात कर रही हूँ यहाँ पर, जो भी आप करोगे ना बड़े लेवल पे करोगे और उसमें आपको सक्सेस भी मिलेगी। पाइल नंबर वन, ओके, मैं अब टेरो से निकालती हूँ आपके लिए कि टेरो क्या बोलते हैं। कृष्णा ने आपके भाग्य में कौन सी खुशियाँ लिखी हैं जो आपको मिलकर ही रहेंगी। Thank you Krishna, thank you so much. Patience, Krishna ने आपके भाग्य में कौन सी खुशियाँ लिखी हैं जो मिलकर ही रहेंगी। पाइल नंबर वन, अब ये पेशेंस, सेवन ऑफ पेंटिकल्स, ये मतलब एक धैर्यता, मतलब इंतजार है ना, ये कौन कर सकता है? हर कोई, हर किसी के बस की नहीं है ये चीज, सब चीजें। Okay, eight of pentacle, seven eight मतलब ग्रोथ, ठीक है, and seven, again seven cups, कुछ शफल कर लेती हूँ। पेज ऑफ पेंटिकल्स, ओके, तो यहाँ पर देखो पाइल नंबर वन, कृष्णा ने आपके भाग्य में आ, कौन सी खुशियाँ लिखी हैं जो आपको मिल के रहेंगी। पाइल नंबर वन, मैं आपको एक बात बताऊं कि आप है ना, आ, क्यों पता है कृष्णा आपके, आपकी डेस्टिनी में मतलब जो एक खुशी जो लिखी है ना, ठीक है, वो क्यों लिखी है, ठीक है, वो उसके पीछे का रीज़न क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगी। क्योंकि देखो आ, मतलब एक, एक जो कहते हैं ना कि हमें अंदर तक कौन जानता है, ठीक है, जहां हमारी सोच खत्म होती है, ठीक है, वहां से ईश्वर की सोच शुरू होती है, है ना। तो ईश्वर आपको जानते हैं कि आप कौन हो, ठीक है, उनको पता है कि सबसे बड़ी बात है कि आप बहुत मेहनती हो, ठीक है, और बत-, मतलब जो भी काम आप करते हो बड़ी शिद्दत से करते हो, बड़े लगन से करते हो, बड़ी मेहनत से आप करते हो यहाँ पर, ठीक है। तो आपको मैं एक बात बता दूं, पहली, पहली खुशी पता आपकी डेस्टिनी में यही लिखी है कि आप जो भी एफर्ट डालोगे, जो भी कर्मास करोगे, ठीक है, जो भी आप हार्डवर्क करोगे, उसका फल कृष्णा आपको जरूर देंगे। जैसे कोई भी, जैसे कोई भी इतना सा भी काम आप करोगे ना, ठीक है, वो व्यर्थ नहीं जाएगा, वैसे भी भगवत में लिखा हुआ है कि कर्म कर, फल की इच्छा मत कर, ठीक है। तो आप बस वही फॉलो करते हो पाइल नंबर वन, अपने कर्मों पर आप ध्यान देते हो और फल की इच्छा नहीं करते हो, क्योंकि आपको पता है, आपको पता है, आपको विश्वास है आपके अपने परमात्मा के ऊपर कि वो मुझे देगा, एक दिन इतना देगा कि मैं संभाले से मुझे संभला नहीं जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जैसे आप कर्मों पे ज्यादा फोकस करते हो, बहुत मेहनती हो आप यहाँ पर, तो वो आपको जहां पर भी आप एफर्ट डालोगे, जो भी आप कर्मा करोगे, वहाँ उसका फल आपको जरूर मिलेगा। और यही देखो जो कहते हैं ना कि हम जिस काम को पाइल नंबर वन आप मेहनती हो, निस्वार्थ आप करते हो, इसीलिए उसका फल भगवान आपको, कृष्णा आपको उसका फल क्यों देते हैं? वो इसीलिए देते हैं क्योंकि आप उसमें कोई आपका स्वार्थ नहीं जुड़ा होता है, ठीक है। क्योंकि जैसे कोई काम आपको, कोई मुझे ऐसा लग रहा है आपको बहुत प्रॉब्लम, फाइनेंशियली बहुत प्रॉब्लम, ठीक है। ये मतलब एक टाइम पे आपने शायद आ, कहते हैं ना कि फाइनेंशियली सिचुएशन बहुत डाउन थी, या आपने आ, मतलब उस स्थिति को जैसे कहते हैं ना कि जो भी स्थिति थी आपकी फाइनेंशियली बहुत, जैसे किसी चीज की कमी को महसूस आपने करा है, लेकिन उसमें आपने जैसे आपने पेशेंस नहीं खोया, अपना धैर्य नहीं खोया। वहां पर जैसे कहते हैं ना कि आपको आ, आपको देखा है कृष्णा ने कि आपने कैसे अपने काम पर ध्यान दिया है, कैसे आपने अपने कर्मा पर फोकस करा है, कैसे आपने मेहनत यहाँ पर करी है, ठीक है। तो ये जो एक दूसरी चीज यहाँ पर है कि आपके अंदर एक पेशेंस और एक हार्ड वर्क इतना जबरदस्त है ना आपके अंदर, जिसकी वजह से आपकी जैसे कहते हैं ना कि किस्मत कैसे तैयार होती है, किस्मत हमारे कर्मों से ही तैयार होती है, कृष्णा भी यही बोलते हैं, ठीक है। कर्म करो, फल की इच्छा मुझ पे करो, और जो मैं फल दूंगा उसी से आपकी किस्मत तय की जाएगी यहाँ पर। तो आपकी डेस्टिनी में यही लिखा हुआ है पाइल नंबर वन कि जितना आप, ठीक है, जितना आप हार्ड वर्क करोगे, जितनी मेहनत करोगे, निस्वार्थ, ठीक है, निस्वार्थ और अपने कर्मों पे आप जितना ध्यान दोगे उतना आपको कृष्णा आपके हिस्से की, आपकी किस्मत की खुशी आपको जरूर देंगे। और ये लिखी हुई है पाइल नंबर वन, ये लिखी हुई है और आप ये करोगे भी, ठीक है। या कोई कोई यहाँ पर बहुत कर भी रहे हैं, ठीक है। तो कभी भी ये मत सोचना कि हम इतना आ, हमारी सिचुएशन इतनी डाउन है, हमारे फाइनेंशियली बहुत प्रॉब्लम है, हमारे पास पैसे नहीं है, या हम क्या करें यहाँ पर। तो यहाँ पर कृष्णा जी देखो किसी के लिए मैसेज है आपके लिए कि आपको सिर्फ अपने कर्मों पर ध्यान देना है, ठीक है। हार्डवर्क करो, मेहनत करो, ठीक है। और आप वो खुशी, उसका फल कृष्णा जी आपको देंगे जरूर, ये बात फैक्ट है, ठीक है। और ये आपकी डेस्टिनी में, ठीक है, आपके भाग्य में कौन सी खुशी लिखी है कृष्णा ने जो आपको मिलकर रहेगी, यही सबसे बड़ी खुशी है आपकी, ठीक है, जो आपको मिलकर रहेगी। एक टाइम पे शायद आपने आ, बहुत दुखी भी हुए हो, इतना जैसे आप टूटे हो, बिखरे हो, बहुत नर्वस, उदास, जैसे बहुत दुखी, जैसे एक कहते हैं ना, एक जब हम दिल से टूटते हैं, दिल से बिखरते हैं ना, ठीक है, जब हमारे पास कुछ भी नहीं होता है, कुछ भी नहीं होता है, तो क्या करता है इंसान। और पाइल नंबर वन, आपने क्या करा, आपने जब अपने आप को जैसे टूटे हो, बिखरे हो यहाँ पर, किसी इमोशनली बहुत, जैसे कहते हैं ना कि इमोशनली आप बहुत बिखरे हो, एक एक तरह से मैं यहाँ पर बताऊं पाइल नंबर वन की इमोशनली एक टाइम पर आपको बहुत सपोर्ट की जरूरत थी, ठीक है, कि जब हम चारों तरफ से हमें आ, नकारा जाता है, हमें रिजेक्शन मिलता है, ठीक है, तो आपने क्या करा पाइल नंबर वन, उस वक्त जैसे चारों तरफ से आपको, जैसे आपको हताशा मिली, निराशा मिली है, तो आपने क्या करा, ईश्वर का रास्ता पकड़ा है, ठीक है, कृष्णा का रास्ता आपने पकड़ा है। तो कृष्णा ने क्या करा है आपके साथ, ठीक है, कृष्णा ने आपको क्या करा है, आपको जैसे एक सही रास्ते की तरफ वो लेकर गए हैं, सही रास्ते की तरफ आपको लेके गए हैं। वो किस लिए कि ताकि आप वहां से आप ध्यान हटाओ आप अपना, ठीक है, और आपकी जो किस्मत में लिखा है, आपके भाग्य में जो खुशी लिखी है, उसके ऊपर ध्यान दो आप यहाँ पर, और उसे लो आप यहाँ पर। ये जो चीजें देखो, जो भाग्य में लिखा हुआ होता है ना, जो खुशी लिखी हुई होती है पाइल नंबर वन, ठीक है, वो वो जैसे कहते हैं ना कि जब वक्त आता है ना, तो वो उसका पता नहीं है वो किधर से किधर मोड़ दे हमें यहाँ पर। तो बस आपके भी लाइफ में कुछ ऐसे टर्निंग पॉइंट आए हैं यहाँ पर कि बहुत बड़े टावर मोमेंट से आप निकले हो, रिलेशन से बहुत आपको निराशा मिली है, जब आपने ईश्वर का, कृष्णा का रास्ता पकड़ा है, तब आपका जैसे कहते हैं ना कि आपका ध्यान अपने काम पर लगा है यहाँ पर, तब आपने हार्डवर्क करना शुरू करा है, तब आपने मेहनत करना शुरू करी है यहाँ पर, ठीक है। जब आपको कृष्णा ने आपके आपकी डेस्टिनी में, आपके भाग्य में कृष्णा ने कौन सी खुशी लिखी है, वो खुशी लिखी है आपकी कि आप आ, मतलब इतना खुश हो सको, इतने जैसे एक जितने आप टूटे हो, बिखरे हो, सच बताओ ना कि उतना ही एक खालीपन आपने महसूस करा, उतना ही भरा हुआ आप अपने ऊपर महसूस करो। किस्मत में आपकी में लिखा है, भाग्य में आपकी में लिखा है कृष्णा ने कि जितना आप मुझे दोगे मैं उससे डबल ट्रिपल आपको यहाँ पर दूंगा, बस मेहनत करो और फिर आप देखो वो वो क्या क्या आपके साथ यहाँ पर करते हैं।
ठीक है, एक मैं यहाँ पर ये भी देख रही हूँ कि आप बहुत जैसे कहते हैं ना कि किसी आपके अंदर वो स्ट्रेंथ है, कृष्णा ये जानते हैं आपके बारे में कि आपके अंदर वो स्ट्रेंथ है, ठीक है, और वो एक एक पावर है और एक जैसे कहते हैं ना कि कोई भी चीज़ जैसे आ, कुछ हमारी कुछ हमारे जीवन में किसी चीज़ की कमी होती, फाइनेंशियली बहुत कमी थी, अंदर से टूटे थे, बिखरे थे, तो दोनों चीज़ों को जैसे सही करना वो आपको पता है, ठीक है, वो आपको पता है कि क्या करना है, कैसे यहाँ पर करना है। तो ईश्वर रास्ता भी उन्हें दिखाते हैं, ठीक है, जो भाग्य में लिखा हुआ होता है, ठीक है। आपके भाग्य में कौन सी खुशी है जो आपको मिलकर रहेगी। यहाँ पर फाइनेंशियली कोई प्रॉब्लम है आपकी जिसे आप बहुत ध्यान से देख रहे हो कि कब ठीक होगी, कैसे ठीक होगी, यहाँ पर तो यहाँ पर होगी वो ठीक। जितना आपने दुख दर्द फाइनेंशियली सहा है या रिलेशन में अपने आप को खाली महसूस करा है, ठीक है, तो जितने भी आपने अपनी लाइफ में, मैं दो चीज़ों में यहाँ पर ज़्यादा देख रही हूँ आपको, फाइनेंशियली और रिलेशन, इन दोनों में आपको मैं बहुत ज़्यादा देख रही हूँ टूटे बिखर। एक टाइम पे बहुत बहुत जैसे किसी चीज़ को आपने मेहनत करी अपने आप को ग्रो करने में, अपने आप को उठाने में, अपने आप को बदलने में, चेंज करने में, ठीक है। तो ये ये भाग्य में आपकी में लिखा है कि जिसके पीछे आप अपना समय लगा रहे हो वो खाली नहीं जाएगा, उसका फल आपको कृष्णा जी जरूर देंगे यहाँ पर, ठीक है। बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज आएंगी आपकी तरफ, बहुत सारी ब्लेसिंग्स आएंगी आपकी तरफ, ताकि आप अपनी जो भी प्रॉब्लम है उसे सॉल्व कर सको। फाइनेंशियली कोई प्रॉब्लम है आपकी लाइफ में तो वो जो अपॉर्चुनिटीज ब्लेसिंग्स आती हैं आपकी लाइफ में, ताकि आप उसे वहां से आप उसको लो, ब्लेसिंग्स को लो और आप अपनी लाइफ को बेहतर बनाओ, आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ो। जो दुविधा है, संकट है, परेशानी है, उसे खुद दूर करो यहाँ पर। देखो कृष्णा बोलते हैं कर्म करो, ठीक है, कर्म करो, चलो, बैठे रहने से कुछ नहीं होगा। बैठे रहोगे ना तो मैं कितना भी दे दूं वो सब निकल जाएगा। मैं दे रहा हूं तो उसे लो, उसके ऊपर काम करो। देखो उठकर चलना आप ही को है, रास्ता दिखाना उसका काम है यहाँ पर, ठीक है। तो जो मैं यहाँ पर फील कर रही हूँ वो बहुत सारे आपके लिए रास्ते खोलेगा, बहुत अपॉर्चुनिटीज देगा, बहुत अबंडेंस देगा वो आपको, ताकि आप अपनी हर दुख तकलीफ को दूर कर सको यहाँ पर, क्योंकि वो जानते हैं आपको कि आप कौन हो यहाँ पर। ओके, आपके भाग्य में कृष्णा ने कौन सी खुशी लिखी है? मतलब एक जिसका इतना जैसे मैं सच बताऊं ना, कृष्णा ने तो सीधा सीधा आपका हाथ पकड़ रखा है कि बच्चे बहुत पेशेंस रखा है, बहुत टूटे हो, बिखरे हो, अब वक्त नहीं है, ले मेरा हाथ पकड़ और चल, अपने कर्म कर और मैं तुझे अब यहाँ पर दूंगा, वो सब कुछ दूंगा मैं तुझे जो जिस चीज की भी कमी है, ठीक है। आपकी भाग्य में कौन सी खुशियाँ लिखी हैं? खुशियाँ यही लिखी है कि आप किसी भी आ, कोई भी परेशानी के ऊपर ज़्यादा सोच विचार नहीं करोगे। हाँ, टाइम है, धीरे धीरे ज़रूर निकलेगा, लेकिन उस परेशानी से आप निकलोगे ज़रूर, वो भी उन्हीं के आशीर्वाद से, ठीक है। यहाँ पर कृष्णा आपको यहाँ पर यही बताना चाहते हैं और वो आपको कब मिलेगी, मैं आपको यहाँ पर ये भी बता देती हूँ पाइल नंबर वन कि आपको आपके भाग्य की खुशियाँ कब मिलेगी। सीधी सी बात है, क्लियर है यहाँ पर कि जब आप उठकर अपने कर्मों पर कर्म करोगे तभी उसका फल आपको यहाँ पर मिलेगा। बैठे रहने से कुछ नहीं मिलेगा। परेशानी है तो उस परेशानी का सॉल्यूशन निकालो, हल निकालो, और जब उठोगे, हिम्मत जुटाओगे तो वो भी खड़ा है देने के लिए, ठीक है। द लवर्स, पता नहीं ये कार्ड क्यों आता है इतना। <laughs> यहाँ पर कृष्णा, मतलब ये ये, ये जो चल रहा है ना अभी सब आपकी लाइफ में, यहाँ पर एक कृष्णा जी आपको बहुत जैसे है ना, आपकी स्थिति, आपकी परिस्थिति, आपकी प्रॉब्लम या आपका, आपको किस प्यार की ज़रूरत है, किस सपोर्ट की ज़रूरत है यहाँ पर, उनको सब पता है, ठीक है। अगर किसी को मिस करते हो आप अपनी लाइफ में, किसी को चाहते हो, किसी ने आपको दुखी करा है, हर्ट करा है, ठीक है, तो वहां पर भी आपको वो खुशी ज़रूर मिलेगी कि आप है ना अके हमेशा आप अकेले नहीं रहोगे, हमेशा आप जैसे है ना ऐसे नहीं रहोगे कि जैसे आप अकेले हो यहाँ पर, नहीं। जिससे भी, जिसके साथ भी आप रहना चाहते हो, जिसके साथ भी आपको पसंद है, ठीक है, वो एक ऐसा पर्सन आपकी लाइफ में ज़रूर लेकर देंगे, वो वो लेकर आएंगे आपकी लाइफ में, जो आप ही के जैसा होगा, ठीक है, जो आप ही की तरह होगा, इमोशनल, प्योर, जो मैं कहीं ना कहीं वो भी बहुत आध्यात्मिक होगा। कृष्णा जी आपको यहाँ पर ये खुशी है आपकी कि रिलेशन में आप अपने आप को ऐसा सोचते हो कि मैं मैं मुझे मेरी किस्मत में शायद किसी का प्यार नहीं लिखा है, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं। कृष्णा जी आपको बोल रहे हैं कि आपके जैसे लोग कम हैं यहाँ पर, ठीक है, जो आप ही के जैसे हैं वो मैं तुम्हें तुम्हें दूंगा यहाँ पर। और वो खुशी है कि आप अपने जो आपके जैसे हैं, आपका सोलमेट है या आपका पास्ट में जिससे भी आपको टावर मूवमेंट हुआ था, जिससे भी आपको दिल दुखा था, या मतलब कोई आगे कोई ऐसा पर्सन आ सकता है जहाँ पर जिसके साथ आप खुश रहोगे, अपनी खुशी को एंजॉय करोगे जिसके साथ। एक रिलेशन में मैं मैं ज़बरदस्त भाग्य में यही लिखा है आपकी, कौन सी खुशी लिखी है आपके भाग्य में कि आप रिलेशन में भी बहुत खुश रहोगे, हैप्पी रहोगे। कृष्णा जी आज आपको यहाँ पर ये बता रहे हैं, ठीक है। इनर वॉइस या माय गॉड, ये जो मैं बोल रही थी ना पाइल नंबर वन आपके लिए कि आप है ना बहुत स्पिरिचुअल हो, बहुत पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करते हो, इनर वॉइस ये देख लो। इससे ज़्यादा और क्या प्रूफ मिलेगा पाइल नंबर वन आपको आपके बारे में। यहाँ पर आप कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं, मैं सच बताऊं, आप अपनी, अपने जैसे कहते हैं ना, आप अपने अंदर भीतर, आप अपने अंदर भीतर तक का भी आपको पता चल रहा है, ठीक है। आप, आप इतने जैसे कहते हैं ना कि आपने अपने आप को इस तरीका, इस तरीके से शायद अपने ऊपर यहाँ पर काम करा है कि आपको जो भी आपकी, जो भी आपको जैसे आपके भाग्य में जो भी खुशियाँ लिखी थी ना, वो खुशियाँ आपको, ये कुछ ब्लॉकेज आ रहे थे आपकी लाइफ में, आपकी जर्नी में, जो आपको इन सब चीज़ों से आपको परे लेकर जा रहे थे, ठीक है। तो कृष्णा जी ने आपको सच बताऊँ ना, आपके अंदर जो ब्लॉकेज थे वो रिलीज कर रहे हैं यहाँ पर। ये इस कार्ड को बस मैं इनर वॉइस एक प्योरिटी के रूप में देख रही हूँ यहाँ पर, एक सच्चाई के रूप में देख रही हूँ यहाँ पर। इनर वॉइस क्यों? क्योंकि पता है आप बहुत स्पिरिचुअल हो और आप अपनी अंदर की, अंदर की, जैसे अंदर की फीलिंग को, ठीक है, अंदर तक की चीज़ों को आप काफ़ी अच्छे से महसूस कर सकते हो यहाँ पर, ठीक है। क्योंकि आपका, आपका जैसे मून एनर्जी, जैसे आ, मन की शक्ति, मन की शक्ति मतलब एक चंद्रमा, जिसका आपका चंद्रमा बड़ा उच्च का है, ठीक है, बहुत खुश, बहुत हैप्पी। यहाँ पर आपको मैं पाइल नंबर वन, आप ब्लेस्ड हो, मैं सच बता रही हूँ, आपको आशीर्वाद है, आशीर्वाद है कृष्णा का, आपको आपके ऊपर बड़ा, बहुत बड़ा आशीर्वाद है यहाँ पर, ठीक है। कि आपको है ना इतना, जैसे कहते हैं ना कि आपके ब्लॉकेज जैसे जैसे दूर किए हैं ना कृष्णा ने, ठीक है, वैसे वैसे आप प्योर होते चले गए और वैसे वैसे आप अपने अंदर ही महसूस कर रहे हो उन सब चीज़ों को, उस पवित्रता को, उस जर्नी को, ठीक है। और कृष्णा आपको यहाँ पर आपके भाग्य में कौन सी खुशी लिखी है जो आपको मिलकर ही रहेंगी, ठीक है। तो मतलब एक सबसे बड़ी चीज़ मैं यहाँ पर आपके लिए पाइल नंबर वन यही देख रही हूँ कि आप है ना आ, हर चीज़ को जैसे ए, आपके अंदर वो पावर आ रही है, वो, वो ऊर्जा है आपके अंदर, जिसकी वजह से आपको वो अलग बात है कि आप अपनी ऊर्जा कहाँ कहाँ लगाना चाहते हो। अदरवाइज अगर आप कहीं पर भी, जैसे कहीं किसी के बारे में भी आप सोच विचार करोगे, किसी में भी आप करने का सोचोगे, क्योंकि आप बहुत पॉजिटिव हो, उसमें ही आपको सक्सेस मिलेगी, उसमें ही आपको सफलता मिलेगी। ये आपकी डेस्टिनी में, आपके भाग्य में लिखा हुआ है कृष्णा ने कि आप ब्लेस्ड हो, ओके। आपकी इंट्यूशन, आपकी अंतरात्मा से आप कनेक्ट हो, ठीक है। और जो अंतरात्मा से कनेक्ट हो जाता है उसे समझ लेता है, इंट्यूशन को समझ लेता है, तो समझो आत्मा तो परमात्मा में लीन है, ठीक है। तो समझो आपको आपके कृष्णा, आपके जिस धर्म से भी हो, आपके परमात्मा आपको मिल चुके हैं। मैं बहुत इस, इस पायल को मैं पता इस नज़रिए से देख रही हूँ कि आप है ना, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि ए, एक टाइम ऐसा आएगा, एक ऐसा पिक टाइम आएगा कि आपको, अम, आप इतना अंदर तक जाओगे ना आध्यात्मिक यात्रा में, बहुत जैसे कहते हैं ना कि डुबकी लगा कर आओगे वहां पर, इतना इतना प्योर होकर आओगे आप वहां से। ये आपके भाग्य में लिखा है, ये भक्ति लिखी है आपके भाग्य में, और ये कृष्णा ने दी ये भक्ति आपको। भक्ति भावना में लीन रहना, ठीक है, आध्यात्मिक जर्नी आपकी डेस्टिनी में लिखी हुई है कि उसे, उस ऊर्जा को आप महसूस करो, ठीक है। और जैसे कहते हैं ना कि जब हम ईश्वर को पा लेते हैं तो समझो सारे जग की खुशियां हमें मिल गई हैं, वो सब कुछ बाधाएं हट गई हैं। पर healing, my God. Pile number one, Krishna ने आपके भाग्य में कौन सी खुशियां लिखी हैं जो आपको मिलकर ही रहेंगी, ठीक है। वो मतलब कृष्णा ने आपको एक, जैसे कहते हैं ना कि एक, मैं क्या बोलूं, इतना इतना जैसे आपको वो प्रेम करते हैं। आपको एक बात बताऊं मैं आपको, पायल नंबर वन, आपके भाग्य में, मैं सच बता रही हूँ, आपके भाग्य में आपको, आपकी डेस्टिनी में, फ्यूचर में आपको कभी भी कुछ भी मिला ना, वो आपके परमात्मा, ठीक है, और कृष्णा की, कृष्णा की हीलिंग की वजह से ही मिलेगा। क्योंकि उन्होंने आपको जहां पर भी, मुझे ऐसा लग रहा है ना, आपके अंदर घाव बहुत थे, बहुत दुख था, बहुत पेन था, बहुत तकलीफ थी आपकी लाइफ में, बहुत संकट थे, बहुत परेशानी थी आपकी लाइफ में। लेकिन कृष्णा ने क्या करा, जैसे अपने प्रेम से, अपनी करुणा से, अपनी ऊर्जा से आपको, जैसे अपने प्रेम से उसे, जैसे कहते हैं ना कि उसे, कृष्णा का तो एक स्पर्श ही, एक जैसे कहते हैं ना, उनकी एक नजर भर भी अगर हमारे ऊपर पड़ जाए तो सोचो उसका जीवन क्या हो जाता है।
तो ये ये जो आपने, मैं एक बात बताऊं, जो मैंने इस कार्ड से भी आपको पाइल नंबर वन बोला था आपको कि आपके अंदर हीलिंग एनर्जी बहुत है, बहुत पॉजिटिविटी है आपके अंदर यहाँ पर, ठीक है। तो एक जैसे कहते हैं ना, आपसे मैं क्या बोलूँ, मैं ज़्यादा नहीं बोल रही कि आपसे तो परमात्मा भी नहीं चूक सकता। परमात्मा आपके अंदर वो पावर है, वो शक्ति कि आप परमात्मा को भी अपनी तरफ खींच सकते हो, बिलीव कर सकते हो। तो मेरी बातों पे बिलीव करना, नहीं तो कोई बात नहीं है, ठीक है। आपके अंदर हीलिंग एनर्जी है। कृष्णा ने आपको जैसे कहते हैं ना कि आपके इतने संकट काटे हैं, इतनी परेशानियां दूर करी हैं, जो भी आपके अंदर ब्लॉकेज थे, जहां पर भी आपको हीलिंग की ज़रूरत थी, स्पेशली आपके हार्ट चक्रा पर आपको हीलिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, तो कृष्णा ने आपको पहले तो वो हील करा है। जैसे कहते हैं ना कि आप बहुत रोए हो, बहुत रोए हो, बहुत परेशान हुए, तो जैसे कहते हैं ना कि बच्चे मत रो, जैसे कहते हैं ना कि बच्चे को थपकाया जाता है, थपकाया जाता है, ठीक है। तो आपको थपकाया है, ठीक है, सांत्वना दी गई है आपको कृष्णा जी की तरफ से। ये हर किसी की, मुझे नहीं लगता हर किसी की डेस्टिनी में होता होगा, और मुझे नहीं पता किससे रीडिंग रेजोनेट होगी यहाँ पर, लेकिन है ये पाइल नंबर वन। आप अभी महसूस नहीं कर, किसी किसी ने महसूस करा है, किसी ने नहीं किया है, तो वो फ्यूचर में जाकर ज़रूर करेंगे इस बात को कि कृष्णा आपको कितना हील करते हैं, कितने आपके दुख संकट काटते हैं, क्योंकि आप हो ऐसे, आप बहुत ब्लेस्ड हो। भक्ति लिखी है आपकी किस्मत में, आपके भाग्य में, ये ये इसे करना आपके भाग्य में लिखा हुआ है। और जब आप इसे जैसे कहते हैं ना डुबकी लगाकर आओगे, तब वहां पर आप देखोगे कि असली खुशी कहाँ है इंसान की। और ऐसा नहीं है कि आपको कुछ मिलेगा नहीं, सब कुछ मिलेगा, प्रेम मिलेगा, अबंडेंस मिलेगी, अपॉर्चुनिटीज मिलेगी, उनका प्रेम मिलेगा, आपको अपनों के बीच में इतना प्रेम मिलेगा, इतनी रिस्पेक्ट आपकी की जाएगी, जो मुझे नहीं पता कि किस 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 तरीके से आप, क्योंकि ये ये वाला कार्ड मतलब आपको उस नज़रों से देखा जाएगा कि आप बहुत बहुत जैसे आ, कृष्णा आपको जैसे बहुत आप आध्यात्मिक जर्नी पर हो और आप भगवान के बहुत नज़दीक हो, बस मैं इतना कहना चाहती हूँ। ये आपकी किस्मत में, आपके भाग्य में ये खुशी लिखी है और ये आपको मिलकर रहेगी। पाइल नंबर वन, ठीक है। एंड ओके, थ्री कार्ड्स, एक गॉड, यहाँ पर मैं हमेशा दो कार्ड लेती हूँ, पर sun, okay, magician and the mirror, the temple path, my God, sun, या देखो कृष्णा ने आपकी भाग्य में खुशी लिखी है कि आपका एक टाइम पर, जैसे कहते हैं ना कि आप आध्यात्मिक यात्रा पर जाओगे जहां पर आपको वो आनंद मिलेगा, वो खुशी आपको मिलेगी जो आपको जैसे कि ना पूरा बदल जाओगे आप, पूरा जैसे अंदर से आपका माइंड, बॉडी, सोल एक पूरा अलग ही लेवल में आप देखोगे यहाँ पर आप अपने आप को, क्योंकि द सन, सन मतलब नंबर वन, फिर से आ, फिर से एक जैसे कहते हैं ना कि एक एक टाइम पीरियड होगा आपका, एक साइकिल होगी आपकी, जहां पर आपको कृष्णा जी आपको बहुत कुछ सिखाएंगे, समझाएंगे, ठीक है, अपने पास लेकर आएंगे, अपना प्रेम देंगे, सब कुछ जैसे कहते हैं ना कि सब कुछ, सब कुछ इतनी इतने उससे आपके साथ आपकी जर्नी में, आपकी लाइफ में, आपके रिलेशन में या आपके फाइनेंशियली इतने चेंजेस होंगे ना आपके अंदर, जो जो भी होंगे एक आ, अगर आप अभी की सिचुएशन में जैसे भी हो तो आपके भाग्य में लिखा है कि वो पलटे पलटी जरूर होगी उस चीज की। जैसे भाग्य का चक्र आपका घूमेगा जरूर, किस्मत भाग्य में आपकी, क्योंकि आप भाग्य आपका बहुत अच्छा है, कृष्णा ने आपके भाग्य में वो लिखा है कि आप सन की ऊर्जा लिए हुए हो, ठीक है, आप आपके भाग्य में जैसे एक सवेरा है, एक रोशनी है, एक प्रकाश है, वो ग्रोथ है, ठीक है। सन मतलब सूर्य। अब सूर्य क्या होता है, मैं एक बात बताऊं, पाइल नंबर, सूर्य देखो, सूर्य के अंदर वो पावर होती है, सूर्य देवता के अंदर के सब दूर कितनी रोशनी वो देते हैं, ओके, कितना प्रकाश, समझ सकते हो ना, सभी जानते हैं उनकी रोशनी, उसकी, उनके प्रेम से कोई वंचित, लेकिन कृष्णा जी ने वही प्रकाश आपके अंदर भर चुके हैं, वही प्रकाश है आपके अंदर, और उस प्रकाश को आपकी भाग्य में लिखा हुआ है, उस प्रकाश को आप महसूस करोगे, वो चेंज, वो परिवर्तन आपके भाग्य में लिखा हुआ है। समय कभी एक जैसे नहीं रहेगा, पाइल नंबर वन, पलटी मारेगा, समय घूमेगा, ठीक है। मैजिशियन एंड मेमोरी, एक टाइम पर जैसे आप किसी भी चीज के ऊपर बहुत सोच विचार करते थे, मेहनत करते थे, हार्ड वर्क करते थे, लेकिन उसका फल आपको शायद मिल नहीं पाता था, ठीक है। लेकिन एक कहते हैं ना कि जब हमारे अंदर प्रकाश जागता है, जब हमारे अंदर दैवी ऊर्जाएं, कृष्णा बोलता है, इनर वॉइस, तब क्या होता है, हम बदल जाते हैं, हमारी ऊर्जा बदल जाती है, हमारी सोच बदल जाती है और आप मैजिशियन बन जाते हो। द टेम्पल एंड पाथ, ठीक है। कृष्णा जी आपको जैसे कहते हैं ना कि वो आपकी जीवन की वो खुशी आपके भाग्य में लिखी है कि आप जो हो, पहली बात तो आप बहुत स्पिरिचुअल हो, बहुत आध्यात्मिक हो आप यहाँ पर, और वो खुशी आपकी लिखी हुई है, ठीक है, कि आप उसे महसूस करो, आपके अंदर एक पीस हो, एक शांति हो, एक सुकून हो, अपनों का प्यार हो, ठीक है, किसी चीज़ की आपकी ज़िंदगी में कोई कमी ना हो, आपके भाग्य, मतलब जैसे कहते हैं ना कि कृष्णा ने जैसे कहते हैं ना हीलिंग, अपने प्रेम से फिर से सजाया है, संवारा है, ठीक है, या आपके भाग्य में लिखी है वो खुशी के कृष्णा का, जैसे उनकी ब्लेसिंग से बहुत कुछ चेंज होगा आपकी लाइफ में, और उस परिवर्तन को, उस प्रेम को आप महसूस भी करोगे। Okay, pile number one, and uh, मैं यहाँ पर वन मिनट, हाँ, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 Hare Hare, pile number one, thank you Krishna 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 Krishna. Okay, care and compassion, yes, आपके लिए बोला यही जा रहा है कि आप बहुत पॉजिटिव हो, आपके अंदर हीलिंग एनर्जी है, बहुत आप स्पिरिचुअल हो, आध्यात्मिक हो आप। यहाँ पर आपके अंदर कृष्णा ने पता है क्या, आ, कौन सी खुशी आपको आपके भाग्य में कृष्णा ने कौन सी खुशी लिखी है, सच बताऊँ ना मैं, यहाँ पर कृष्णा ने आपके भाग्य में लिखा है कि आप है ना हमेशा दूसरों को खुश करोगे, दूसरों को पॉजिटिविटी दोगे, ठीक है, और हमेशा आप हमेशा जैसे एक पीस का, एक पीस और एक सुकून का रास्ता आप चूज करोगे, एक प्रेम का, जैसे कृष्णा जी क्या थे, है ना, राधा मैया क्या थी, वो प्रेम ही तो है जो उनको खींचता है, है ना। तो ये आपने जैसे खुद आपने चूज करा है और कृष्णा ने वो दिया है आपको यहाँ पर, और वही आपके भाग्य में लिखा है कि आपने शायद मांगा है कृष्णा से कि मुझे आपका प्रेम चाहिए, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, ताकि उस वो वो ऊर्जा चाहिए, ठीक है, जिससे मैं उससे जैसे दूसरे भी वो एक प्रकाश चाहिए जिससे उसे दूसरे भी महसूस करें। मुझे नहीं पता ये किस वे में जा रही है रीडिंग, ठीक है, लेकिन हाँ आपके अंदर वो है, वो प्रेम है, वो करुणा है, ताकि आप दूसरों को दे सको, दूसरों को हीलिंग दे सको, दूसरों को आ, दूसरों की केयर कर सको अपने प्रेम से, अपनी करुणा से। Okay, and magic manifest, yes, हाँ, ये ये थर्ड आई, ठीक है, एंड मैजिशियन, यहाँ पर भी मैजिशियन, ठीक है। आपको कृष्णा ने पता है आपकी हर ज़िंदगी के हर पहलुओं को, जैसे जो भी प्रॉब्लम थी, जो भी परेशानी थी, बहुत जैसे टूट से गए थे, बिखर गए, तो वहाँ पर आपका हाथ संभाला है, आपको बैलेंस करा है। और आपकी जैसे भाग्य में कृष्णा ने कौन सी खुशी लिखी है, खुशी यही लिखी है आपकी कि अब आप किसी चीज़ के लिए मोहताज नहीं रहोगे। जहाँ पर भी आप कुछ अगर प्रेम में कोई कमी है तो आपको बहुत प्रेम मिलेगा, अगर फाइनेंशियली कोई प्रॉब्लम है तो आपको फाइनेंशियली अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। अब उसे उसके ऊपर काम करो, मेहनत करो और उसका फल लो। कृष्णा जी यही बोलते हैं। ऐसा नहीं बैठे बैठे बिठाए मेरेकल्स होने लग जाएंगे, चमत्कार होने लग जाएंगे, नहीं। अगर किसी चीज़ की कोई कमी है, मतलब आपको कोई रास्ता नहीं दिखाई दे रहा है, कोई रास्ते नहीं खुल रहे, तो आप प्रेयर कर सकते हो, उनसे प्रार्थना कर सकते हो और वो तुरंत आपके सामने अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी, ताकि आप उस परेशानी से निकल जाओ और उसके ऊपर हार्डवर्क करो, मेहनत करो और आपको जो चाहते हो वो हासिल आप करो यहाँ पर, ठीक है। एंड लास्ट कार्ड में यहाँ पर <laughs> लाइट एक्टिवेशन <laughs> फाइल नंबर वन, एक प्रकाश। आपको तो कृष्णा ने आपके जीवन, आपके भाग्य में कौन सी ख़ुशियाँ लिखी हैं, मैं सच बताऊँ ना, कोई यहाँ पर हीलर है, लाइट वर्कर है, जो आप है ना, आपके भाग्य में लिखा हुआ है कि आप, आपके अंदर वो है, कृष्णा का प्रेम है, कृष्णा की ऊर्जा है, उनकी ब्लेसिंग्स है उनके साथ में, और उस ब्लेसिंग से, उस प्यार से, उस करुणा से आप पता नहीं, आप पता नहीं क्या क्या कर सकते हो, ठीक है। बस आपको क्या करना है, अपने ऊपर यहाँ पर विश्वास यहाँ पर करने की ज़रूरत है। और आपको मतलब आपका जैसे कहते हैं ना कि सबसे ज़्यादा आपको आ, क्या सपोर्ट करेगा, आपका विश्वास, आपका कॉन्फिडेंस यहाँ पर विश्वास यहाँ पर करेगा, ठीक है। तो कृष्णा ने आपको आ, आपके भाग्य में कौन सी ख़ुशियाँ लिखी हैं वो मैंने आपको बताया है। सीधा सीधा मैं बताऊं आपको यहाँ पर, कृष्णा आपके साथ है, वो आपको हर परेशानी से निकालते हैं, ठीक है। क्योंकि आपके अंदर वो पवित्रता है, वो वो सच्चाई है आपके अंदर के आप इतना कनेक्टन, एक कनेक्शन आपका फील होता है कृष्णा के साथ।
ठीक है? और आपके भाग्य में लिखा है कि आप एक टाइम पर, मैं सच बताऊँ ना, एक टाइम पर आप इतना शाइन करोगे, इतने फेमस होगे, इतना ग्रो करोगे आप अपनी लाइफ में कि जिसकी, जैसे कहते हैं ना कि उम्मीद से परे है वो सारी चीज़ें। ये खुशी ये खुशी आपकी लाइफ में कृष्णा ने लिखी है। ठीक है? पाइल नंबर वन, क्योंकि द सन के कार्ड से मुझे फेमस फेमस एक लाइमलाइट में आना, एक प्रकाश में आना, जो अभी तक आप पीछे से पीछे थे शायद, सबसे पीछे थे, अब वो कृष्णा आपको सबसे आगे की तरफ लेकर आ रहे हैं। ठीक है? एक रोशनी की तरफ आप जा रहे हो यहाँ पर। तो पाइल नंबर वन, ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट हो। अगर होती है तो please like, comment, subscribe and thank you, thank you so much and bye. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। हाय पाइल नंबर टू, तो जिसने भी ये कम्युनिटी का कार्ड चूज़ किया है उसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। और pile number two, please video को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करना। और जिसे भी पर्सनल रीडिंग चाहिए, मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख सकते हो। तो कृष्णा ने आपके भाग्य में कौन सी खुशियाँ लिखी हैं जो आपको मिलकर ही रहेंगी, ठीक है। तो पाइल नंबर टू, यहाँ पर मैं जो देख रही हूँ ना अभी आपके लिए <laughs> देखो सबसे बड़ी बात ये कि पहले तो आप अपने आप को ये बोलना छोड़ दो कि, कि हमारे भाग्य में कोई खुशियाँ नहीं हैं, ठीक है। कृष्णा ने आपके भाग्य को, जैसे कहते हैं ना, आपकी किस्मत में बहुत सारी खुशियाँ लिखी हुई हैं, बहुत सारी, जैसे आ, आपकी आ, आपके भाग्य में आ, एक ऐसा, जैसे एक ऐसा टर्निंग पॉइंट आएगा जहाँ पर एक टाइम पर आप बहुत शाइन करोगे, बहुत फेमस होगे, बहुत खुश होगे, बहुत हैप्पी होगे, ठीक है। और एक टाइम आपका ऐसा आएगा, आपके भाग्य में वो खुशी आएगी जिसकी वजह से शायद आ, आप बहुत, आ, जैसे कहते हैं ना, आपके सितारे ना बुलंदी पर होंगे, ठीक है। और तो बहुत जैसे आप आ, अपनी आपकी ज़िंदगी में आपने बहुत सक्सेस देखोगे, आप बहुत खुशी आ, खुशी देखोगे आप यहाँ पर। आपकी किस्मत में लिखा है, लिखा है कि आप खुश रहो, आप हैप्पी रहो, अपनों के साथ इंजॉय करो। और आ, मतलब वो कहते हैं ना कि डेस्टिनी <laughs> भाग्य, आपके भाग्य में आ, आपके सितारे, सितारे जैसे हैं ना, कहते हैं कि आ, एक टाइम ऐसा आएगा, मैं सच बता रही हूँ, एक टाइम की बात कर रही हूँ कि एक टाइम ऐसा आएगा कि जहाँ पर आप बहुत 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 सितारे आपके बुलंदी पे आपके रहने वाले हैं, ठीक है। और पाइल नंबर टू, पाइल नंबर टू, आपके भाग्य में कृष्णा ने कौन सी खुशी लिखी है? आप है ना पाइल नंबर टू, आप आपकी लाइफ में, आपके भाग्य में, मैं सच बताऊं ना, आपके भाग्य में आप है ना थर्टी थर्टी फाइव के बाद आप अपने लाइफ में बहुत बहुत चेंज महसूस करोगे, ठीक है। और बहुत बदलाव, ये थर्टी फाइव के बाद जैसे कहते हैं ना कि आपका समय का चक्र घूमेगा, इसी के बाद आपकी लाइफ में और आपके भाग्य भाग्य उदय होगा यहीं से आपका, ठीक है। और कौन सी खुशी, ठीक है, खुशियाँ तो मुझे पाइल नंबर टू आपकी थर्टी फाइव या फोर्टी के बाद आपका जैसे कहते हैं ना कि वो एक टाइम ऐसा आएगा जहाँ पर आप हर चीज़ को जैसे पलटता हुआ, चेंज होता हुआ आप देखोगे। यहाँ पर किसी के करियर में बहुत अनएक्सपेक्टेड सक्सेस, सफलता मैं देख रही हूँ यहाँ पर, और वो खुशी आपकी कृष्णा ने आपकी भाग्य में लिखी है। Thank you universe, thank you so much. Pile number two, pile number two, Krishna ने भाग्य में कौन सी खुशी, कौन सी खुशी यानी कृष्णा कौन सी खुशी, नंबर टू कौन सी खुशी लिखी है? <laughs> The fool, आप आपको भी कार्ड की अब तो पहचान हो गई होगी। हाँ, the fool, new beginning, new journey, ठीक है। और बिंदास जीना, बिंदास तरीके से रहना, किसी का लाइफ में इंटरफेयर नहीं, अपने हिसाब से अपनी ज़िंदगी को जीना, अपने तरीके से जीना, ठीक है। एक जैसे कहते हैं ना कि ए, ए, जैसे एक पिंजरे में से निकले हो आप, हाँ, एक जैसे आपने खुद ने ही अपने आप को कैद कर रखा था किसी चीज से, और आपने खुद ने ही आजाद किया है, मतलब उसकी खुशी का ठिकाना ही नहीं है। यहाँ से जो मैं देख रही हूँ ना, आपकी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं है, मतलब भगे चले जा रहे हो आप, इतने खुश हो, इतनी इतनी खुशी ये है आपके भाग्य में, कृष्णा ने आपके भाग्य में लिखा है। Pile number two, the magician, my God, sorry, मैं मैं यहाँ पर बोला ना मैंने आपके आपके भाग्य उदय, आपका जैसे कहते हैं ना कि स्टार बुलंदी पे होने वाले मैजिशियन, इतने पॉजिटिव कार्ड्स, दोनों मेजर अरकाना कार्ड से, मतलब ये मेजर हमारी लाइफ के मेजर चेंज को बताते हैं, मेजर सिचुएशन को यहाँ पर बताते हैं पाइल नंबर टू। और जैसे कहते हैं ना भाग्य में कृष्ण आपके भाग्य में कौन सी खुशी लिखी है, तो भाग्य हम इन्हीं कार्ड्सों से देखते हैं और वही कार्ड्स पाइल नंबर टू आपके आए हैं यहाँ पर। और डिटेल में मैं आपको बताऊँ कि my God, ten of pentacles, सच में पाइल नंबर टू आप लोग तो हमें बहुत ही, ओ गॉड, ओ गॉड, मतलब आप, आप लोगों ने तो आज मुझे इतना हंसा दिया ना, सच्ची बताऊं मैं, इतना। पाइल नंबर टू आपके भाग्य में, मतलब आपको भी अब तो खुश तो होना है, ठीक है। और अभी मंदिर जाना, कृष्णा जी का घंटा बजा के आना टन से, ठीक है, कि थैंक यू ग्रेटिट्यूड पे ज़रूर करके आना है यहाँ पर, क्योंकि कृष्णा ने आपके भाग्य में क्या नहीं लिखा यहाँ पर, क्या नहीं लिखा मुझे आप एक बात बताओ। सब कुछ तो आपके भाग्य में, लेकिन हाँ एक जैसे है ना, एक टाइम होता है, एक पीरियड होता है कि इस टाइम पर ही वो खुशी आपके भाग्य में कौन सी खुशी लिखी है वो मैंने बताया भी है, सब अपनी अपनी सिचुएशन से यहाँ पर लेना, ठीक है। आपके भाग्य में, ठीक है, कृष्णा ने वो खुशी लिखी है कि आप है ना, आपको ज़िंदगी की वो हर खुशी मिले, चाहे वो आपकी फैमिली से ही क्यों ना हो, चाहे वो मटेरियलिस्टिक चीज़ों से ही क्यों ना हो, चाहे आपका, आपकी जैसे कहते हैं ना कि अंदर की खुशी से ही क्यों ना हो, चाहे आपकी ज़िंदगी के कोई अहम अहम फैसले ही क्यों ना लेना हो, या अपने अपने रास्ते खुद ही क्यों ना बनाने हो, ये कृष्णा ने आपकी, आपके भाग्य में ये खुशी लिखी है, ठीक है। मैजिशियन, मैजिशियन मतलब एक ये जैसे कहते हैं ना कि बहुत बड़ी पावर, बहुत बड़ी, जैसे बहुत बड़ा आ, कुछ आपको यहाँ पर पाइल नंबर वन भी ब्लेस्ड था, पाइल नंबर टू भी आप तो आ, मतलब वो कहते थे ना कि आप तो कृष्णा ने तो आपको वो एक ऐसा, आप अपनी लाइफ में जिस चीज़ की भी कमी को महसूस करोगे ना पाइल नंबर टू, ठीक है, वो अगर आप, अगर आप ये, अगर आप बैलेंस रहते हो, ठीक है, और सच्चे दिल से, सच्ची आत्मा से आप कृष्णा से प्रेम करते हो, करते तो हो आप, तभी तो इतना सब कुछ मिल रहा है आपको। अगर आप, अगर कोई प्रॉब्लम भी आती है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, बैलेंस रहना है, ठीक है, बैलेंस रहना और सच्चे दिल से पुकारना है। फिर देखो आपकी, आपकी लाइफ में जो भी सिचुएशन है वो कैसे, कैसे दूर होती है यहाँ पर।
आप है ना पाइल नंबर टू, आप पता है क्यों इतना आपसे कृष्णा इतना क्यों खुश रहते हैं? क्योंकि आप बहुत ग्राउंडेड पर्सन हो, ठीक है, अर्थ से जुड़े हुए हो आप, ठीक है, नेचर में रहना और कुदरती चीज़ों से आपका कनेक्शन ज़्यादा मुझे यहाँ पर फील हो रहा है। कुदरती जैसे आ, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप अर्ली मॉर्निंग वॉक पर जाते हो, सुबह सुबह आप वॉक पर जाते हो और मतलब कुदरत के साथ जैसे सन की ऊर्जा के साथ और ताज़ी हवा लेना, इंजॉय करना और कुदरत जो जो उस वक्त आपको जो जो वहाँ पर लगता है ना आपको, आप उसे फील करते हो, उसे महसूस करते हो, क्योंकि ये ग्राउंडेड एनर्जी है, ठीक है। पाइल नंबर टू, आपका रूट चक्रा बहुत बहुत एक्टिव है, वो बहुत बैलेंस है। इसी वजह से आप जो देखो, मैं एक बात बताऊं यहाँ पर पाइल नंबर टू कि आपको अगर अगर इस थ्री डी की कोई भी खुशी चाहिए ना, चाहे वो फाइनेंशियली हो, मटेरियलिस्टिक चीज़ों हो या पैसा हो, धन दौलत हो, या आपकी खुशी क्यों ना, जैसे अर्थ पर आए हैं हम, ठीक है, अर्थ पर हम आए हैं तो यहाँ पर अर्थ की चीज़ों के साथ अपना कनेक्शन बनाकर रखना ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। और वहीं से आपका कनेक्शन अच्छा है और इसीलिए आपका रूट चक्रा रूट चक्रा एक्टिव है, वो बैलेंस है। इसी वजह से आप इस अर्थ की जो भी खुशी है, जीवन की खुशी है, सांसारिक खुशी है, मटेरियलिस्टिक खुशी है या फैमिली की कोई खुशी है, इसीलिए आप वो खुशी के आप हकदार हो और इसीलिए आपकी डेस्टिनी में, आपके भाग्य में वो खुशियाँ लिखी हुई हैं कि आप, मतलब मैं एक बात बताऊं कि आप, आपके भाग्य में लिखा हुआ है कि आपकी फैमिली में कभी भी किसी भी तरीके से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई परेशानी नहीं होने की यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर क्यों? क्योंकि आपके हाथ में वो पॉजिटिविटी है, आप बहुत एक ऐसे, एक ऐसी सोल हो पाइल नंबर टू कि आप है ना अपनी पॉजिटिविटी की वजह से, अपनी आ, अपनी जैसे आपके अंदर वो कुदरती कृष्णा ने आपको वो जैसे वो मूल मंत्र आपको पकड़ा रखा है, बस मैं इतना जानती हूँ, कुछ मूल मंत्र तो है आपके पास पाइल नंबर टू, जिसकी वजह से आपके, आप इतना पॉजिटिव हो, इतने बैलेंस हो और इतने ग्राउंडेड पर्सन हो आप, जो आप अर्थ की एनर्जी को, मैं हर बार अपनी रीडिंग में बोलती, ग्राउंडेड रहने की कोशिश करो, क्योंकि पैसा कहाँ से आएगा, अगर मटेरियलिस्टिक चीज़ों में रहना है, अर्थ पर रहना है, तो सबसे पहले क्या ज़रूरी होता है? मनी, ठीक है। मनी हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, तभी हम अपनी फैमिली की खुशियों को पूरा कर सकते हैं, अपने बच्चों की, अपने बुजुर्गों की, अपने खुद की, या अपनी खुद की खुशियां ही क्यों ना, अपने खुद के बड़े-बड़े सपने ही क्यों ना हो यहाँ पर, वो तभी पूरी हो सकती हैं, ठीक है। तो वो मूल मंत्र है आपके पास कि आपको कैसे बैलेंस रहना है, कैसे एक्टिव रहने की ज़रूरत है यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर पाइल नंबर टू, आपके भाग्य में, आपके भाग्य में ये खुशियाँ लिखी हैं, ठीक है, ये खुशी लिखी है कि आप है ना, आप किसी भी, मुझे नहीं लग रहा है कि आपको पता है कि आपको खुशी कहाँ से मिलेगी, कैसे मिलेगी, ठीक है। और आप अपनी, आपके भाग्य में जो भी है उसके साथ आप बहुत खुश रहोगे, इंजॉय करोगे, ठीक है। आपकी फैमिली में मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई मनी से रिलेटेड या फैमिली में कोई एक ऐसे इशू से जहाँ पर कमी है किसी बात की, या मिसअंडरस्टैंडिंग या आ, कुछ ऐसा के जहाँ पर एक जैसे कहते हैं ना कि एक कंप्लीट फैमिली होती है ना, जो हमारी कंप्लीट फैमिली जिसमें सब कुछ होता है, सपोर्ट होता है, अबंडेंस होती है, हर चीज़ होती है, ठीक है। तो वो आपके भाग्य में लिखा हुआ है कि आपके भाग्य में, कि आपके भाग्य में हर चीज़ आपकी फैमिली से घर होगा, बड़े बुजुर्गों का प्रेम होगा, बच्चों का प्यार होगा, और आपकी फैमिली में हस्बैंड वाइफ कोई है तो उसमें भी मिस अंडरस्टैंडिंग, दोनों एक दूसरे को काफ़ी अच्छे से समझोगे, फील अच्छे से जानोगे, समझोगे, प्रेम दोगे एक दूसरे में, ये आपके भाग्य में लिखा हुआ है, ठीक है। और मतलब आप है ना, आपके भाग्य में मैं एक बात बताऊं, पाइल नंबर टू, आप जर्नी बहुत करना पसंद करोगे, आपको करना पसंद है, आप आपके भाग्य में आप बहुत घूमोगे, इतना घूमोगे, इतना जर्नी करोगे आप यहाँ पर, ठीक है। क्योंकि कुछ चीज़ें आपके भाग्य में ऐसी लिखी हुई हैं कि वो मिलनी ही मिलनी है आपको, ठीक है। और यहाँ पर पता है आपके कृष्णा ने आपके भाग्य में लिखा हुआ है कि आप है ना, आप आप अपनी लाइफ को जैसे चाहो वैसे मोड़ सकते हो, ठीक है, जैसे चाहो वैसे मोड़ सकते हो, क्योंकि आप है ना बहुत एक आ, मुझे ऐसा लग रहा है ना आपका जैसे कहते हैं ना कि एक नींव का आधार होता है ना, ठीक है, वो जैसे अपने आप को कैसे बैलेंस रखना है, कैसे खुश रखना है, ठीक है, अपने आप को कैसे स्थिर बना कर रखना है, ठीक है, वो आपको पता है पाइल नंबर टू। और ये आपके भाग्य में खुशी लिखी है कि आप जो चाहो अपनी लाइफ में यहाँ पर कर सकते हो। अगर आपका सपना है कि आप अपने घर को बहुत अच्छा से अपना घर बनाना चाहते हो, उसे सजाना चाहते हो और आ, मतलब बहुत कुछ ऐसी चीज़ें हैं, आपके सपने हैं, ठीक है, तो उन सपनों को भी आप पूरा करोगे। पाइल नंबर टू, आप मतलब मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप अगर अगर किसी चीज़ के बारे में आप सोच विचार करते हो, ठीक है, तो उसे जैसे कहते हैं ना कि उसको अगर बैलेंस होके उसको उसको प्रैक्टिकल वे में करने की कोशिश करोगे तो उसका बहुत जल्दी आपको रिजल्ट भी मिलेगा। पाइल नंबर टू, ये कृष्णा ने आपके भाग्य में लिखी हुई है खुशियाँ कि आप अपने जैसे कहते हैं ना कि आपको आप नंबर वन यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो वन टेन फोर, मतलब आपकी मतलब आपकी लाइफ में आप है ना, पाइल नंबर टू, आप है ना अपनी लाइफ को अगर आपके साथ कोई सिचुएशन ऐसी भी बने आपकी लाइफ में कि आपको आ, किसी चीज़ को फिर से ज़ीरो से क्यों ना स्टार्ट करना पड़े, चाहे कितनी भी मशक्क़त करनी पड़े, चाहे कितनी भी परेशानी देखनी पड़े, चाहे आपकी फैमिली के लिए कुछ भी आपको हार्डवर्क करना पड़े, मेहनत यहाँ पर करनी पड़े, कितने भी कॉम्प्रोमाइज़ आपको करने पड़े, आप करोगे, आप करोगे, क्योंकि आप हो, आपके अंदर वो ऊर्जा है। पाइल नंबर टू, कृष्णा ने आपको तो जैसे कहते हैं ना कि आपको तो वो आ, आपके ऊपर तो जैसे कहते हैं ना कि असीम कृपा है उसकी तो, उनकी तो वो आपके ऊपर इतना जैसे कहते हैं ना कि हर वक्त आपको वो बैलेंस करते रहते हैं, हर सिचुएशन में वो आपको संभालते हैं। जब कभी भी थोड़ा सा आप इनमेच्योर हो जाते हो या जैसे कहते हैं ना कि आपको ध्यान नहीं रहता कि आप क्या कर रहे हो क्या है, वो तुरंत आपको संभालते भी हैं, ठीक है। ये जैसे कहते हैं ना कि आपके भाग्य में कौन सी खुशी है जो आपको मिलकर रहेगी, ठीक है। आपके भाग्य की मैं बात करूँ ना तो बस तीनों कार्ड्स इतने पॉजिटिव हैं यहाँ पर, और खुशी की मैं बात करूँ तो सब कुछ मिलेगा यहाँ पर आपको। क्या नहीं देख रही हूँ मैं यहाँ पर, लेकिन एक पीरियड, टाइम पीरियड होता है, एक जैसे कहते हैं ना कि समय भी बचपन, जवानी, बुढ़ापा, ठीक है। तो ये जैसे कहते हैं ना कि फिर मैं बोलूँगी थर्टी फाइव फोर्टी की एज में जाकर आपको इतनी सक्सेस, इतनी कामयाबी, इतना इतनी इतनी अबंडेंस, चाहे घर की हो, फैमिली को हो, चाहे कुछ भी क्यों ना हो, वो आपको मिलके लेगी। ये आपके भाग्य में ये खुशी लिखी हुई है कि एक टाइम पर आप है ना इतना अचीव करोगे, इतना जैसे अपने सपनों को पूरा करोगे, और जो भी आपके सपने हैं, जो भी आप करना चाहते हो आप अपनी ज़िंदगी में, उसे आप करोगे। आपका सपना है कि आप है ना आ, हर चीज़ को, जैसे कहते हैं ना कि आपके पास हर चीज़ हो यहाँ पर, तो वो भी रहेगी आपके पास, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बहुत, हाँ, अगर आप चाहोगे कि मुझे कोई आ, मुझे कहीं से कुछ ऐसी चीज़ मिल जाए जो मैं यहाँ पर अब खुश हो जाऊँ, तो वो मिलेगा आपको, वो खुशी आपको मिलेगी यहाँ पर, ठीक है। पाइल नंबर टू, तो मैं यहाँ पर thank you thank you so, ये पता है ten of pentacles, family, abundance, एक सपोर्ट, एक दूसरे को समझना, एक जैसे ये एक ये एक ऐसा कार्ड होना ten sorry four of wands, stability, एक सेलिब्रेशन आपके घर में, इंजॉय हमेशा आपकी घर में है ना, बहुत खुशी, पॉजिटिविटी बनी रहेगी, क्योंकि आपके अंदर वो है। पाइल नंबर टू, आपके अंदर वो है। और क्या हो रहा है ये? Thank you Krishna, thank you so much. Pile number two, pile number two, the source, the politics, yes. Pile number two, ये देखो यहाँ पर क्या है ना, पाइल नंबर टू आपके लिए कि आप है ना, अगर आपकी लाइफ में, आपके जीवन में कभी किसी चीज़ की कोई परेशानी भी हुई ना, तो आपके भाग्य में लिखा है कि वो जैसे आप है ना, उससे आप अपने, क्योंकि आपको पता है, तो आप बहुत जल्दी उसे रिकवरिंग करोगे, उस चीज़ से निकलोगे, आप निकलने की कोशिश करोगे। और कोई भी जैसे कोई भी दिक्कत होगी, किसी भी चीज़ की कोई परेशानी है, या आपकी फैमिली से रिलेटेड, आपके बच्चों से रिलेटेड, ठीक है, या आपके सपनों में आ, सपनों को पूरा करना चाहते हो उसमें रिलेटेड, तो कृष्णा जी जैसे कहते हैं ना कि वो आ, इतने रास्ते, इतने सोर्स आपकी तरफ भेजेंगे जिसकी वजह से आप है ना, आप जो चाहते हो वो खुशियाँ आपको मिले।
ठीक है, यहाँ पर वो खुशी लिखी हुई है कि आप बस जैसे कहते हैं ना कि बस आपका बैलेंस रहना, आपका खुश रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पाइल नंबर टू, अगर किसी ने जैसे आपके साथ आ, कोई आपके साथ पॉलिटिक्स करता है, ठीक है, और कोई चालाकी <laughs> करता है, कोई आपके बच्चों के साथ, आपकी प्रॉपर्टी के साथ, या आपके घर से आ, घर में कोई भी आपके साथ यहाँ पर, ठीक है, तो उसे भी बड़ी इजीली आप वहाँ से भी ये उससे आप निकल सकते हो, ठीक है। ये जैसे कहते हैं ना कि बहुत बड़ी चीज़ होती है, आप ऐसे नहीं है कि उसमें लेके बैठे रहोगे। जैसे ज़िंदगी को है ना, ये खुशी लिखी है आपके भाग्य में कि ज़िंदगी को रो रो के नहीं जीना, ज़िंदगी को हंस के जीना है और हंस के हंस के निकालना है। यहाँ पर इंजॉय करना है ज़िंदगी को। ज़िंदगी के जैसे कहते हैं ना कि ज़िंदगी एक बार मिलती है, ओके। तो कृष्णा जी जैसे कहते हैं ना कि वो आ, वो वो चीज़ें हैं आपके अंदर, ठीक है। एंड फ्लावरिंग, ये आप है ना हर, जैसे कृष्णा जी आपके भाग्य में हर तरफ से, जैसे कहते हैं ना कि हर तरफ से वो दरवाजे खोलेंगे आपकी खुशियों के, प्रेम के, जहाँ पर आप आप जैसे पूर्ण हो सको यहाँ पर, ठीक है। आपके घर में मुझे ऐसा लग रहा है आपके घर में बहुत खुशियाँ होंगी, एक टाइम पे सेलिब्रेशन होगा, कोई सपना आपका पूरा होगा जिसकी वजह से आप बहुत खुश होगे, हैप्पी होगे यहाँ पर। ये खुशी लिखी है आपकी कि आप अपनी फैमिली के साथ खुश रहो, हैप्पी रहो और उसको जैसे जो भी आप चाहते हो उसे क्रिएट यहाँ पर कर सको। जो भी आपके साथ जैसे कहते हैं ना कि अगर आ, किसी कारण वंश अगर लाइफ में कुछ चीज़ों को आपने आ, देखा है, किसी चीज़ की कमी महसूस करी है, फाइनेंशियली कह लो या अपनों से कह ले कह लो, पॉलिटिक्स हुआ है जैसे कुछ भी, तो ब्लॉकेज शायद हुए हैं, तो वहाँ पर वो रास्ते भी खुलेगा क्योंकि वो आपको पता है कि कैसे खुलेंगे रास्ते, ठीक है। तो ये आपकी लाइफ में लिखी हुई हैं खुशियाँ। पाइल नंबर टू, जैसे आपको है ना इन्फिनिटी, अबंडेंस, आपकी आपकी डेस्टिनी में बहुत अबंडेंस है, बहुत पैसा है, मनी है, यहाँ पर ग्रोथ है, क्योंकि आप है ना, जो कि मैंने बोला आप बहुत जल्दी पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करते हो यहाँ पर, ठीक है। सितारे बुलंदी पे यहाँ पर एक जैसे कहते हैं ना कि आपको एक इस टाइम पर आपको है ना बहुत अबंडेंस के बहुत रास्ते खुलेंगे आपके, जिसकी वजह से आप अपनी बहुत सारे सपनों को कंप्लीट करोगे यहाँ पर, ठीक है। तो ये खुशियाँ भाग्य में आपकी लिखी हैं कि बहुत प्रॉपर्टी में बहुत मुनाफा होगा आपको, बहुत खुशी आप देखोगे उसमें। हाँ प्लीज़, यस, ये पाइल नंबर टू, अगर आपके साथ कोई आ, किसी ने चीटिंग करी, धोखा दिया, आपके जैसे खुशी के या आपके सपनों के रास्ते बंद हुए थे यहाँ पर, तो अब आपके जैसे कृष्णा ने आपके भाग्य में वो खुशी लिखी है कि वो ज़्यादा टाइम तक, वो ज़्यादा टाइम तक वो दुख तकलीफ आपकी ज़िंदगी में नहीं रहेगी। क्योंकि यहाँ पर मतलब पहले मुझे ऐसा लग रहा है बहुत जल्दी आप किसी की बातों में इनमेच्योर यहाँ पर मैं देख रही हूँ, और मतलब आपके अंदर सामने आप तो इमोशनल, सामने वाला जितना चालाक जितना ऐसा वो आप वैसे नहीं थे, लेकिन कृष्णा जी जैसे आपको भी वो पावर, जैसे कहते हैं ना कि वो पावर, वो दिमाग, वो बुद्धि, वो ज्ञान, वो सब कुछ आपको कृष्णा जी आपके भाग्य में लिखा है कि वो मिलेगा आपको, जिसकी वजह से आप अपनी, जैसे कहते हैं ना, आप अपने अपने लिए लड़ोगे, ठीक है, आप जैसे स्ट्रांग बनोगे, बहुत पावरफुल बनोगे, ताकि आप कोई भी अगर आगे से कोई सिचुएशन आपके साथ आए, कोई चीटिंग करे आपके साथ, ठीक है, कोई फिर से आपको गिराने की कोशिश करे, आपके सपनों को तोड़ने की कोशिश करे, ताकि उसका आप मुंह तोड़ जवाब दे सको। यहाँ पर ये ये आपके भाग्य में लिखा हुआ है। और ये खुशी, जैसे कहते हैं ना कि अपने दम खम पर कुछ करना यहाँ पर, ठीक है, वो है आपके अंदर, आपके भाग्य में लिखा हुआ है कि इतने जितना कमजोर आप अपने आप को समझते हो, ठीक है, उतने कमजोर आप हो नहीं। अपने ही दम खम पर आप बहुत कुछ आप अपनी लाइफ में यहाँ पर करोगे, ठीक है। अब पहले की तरह आप ऐसे नहीं हो। एक्शन आपके भाग्य में लिखा है कि आप है ना अपनी जब भी कोई प्रॉब्लम होगी, परेशानी होगी आपकी लाइफ में, तो उसको जैसे कहते हैं ना कि अगर कोई घाटा मुनाफा या कोई लाइफ रुकी, ठीक है, या फैमिली में कोई परेशानी आई, तो आप वहां रुकने वाले नहीं हो, ठीक है। फिर से आप उसे जीरो जीरो से क्यों ना आप स्टार्ट करना क्यों ना पड़े, ठीक है। ये कृष्णा ने आपके भाग्य में वो खुशी लिखी है कि आप फिर से करोगे, क्योंकि वो वो जैसे कहते हैं ना कि सिचुएशन के साथ, समय के साथ, हालात के साथ हर कोई नहीं लड़ सकता, लेकिन आप लड़े हो यहाँ पर। और आप क्या हो, ये एक्शन, ठीक है, आप एक्शन लेने वालों में से हो, आप आगे जैसे कहते हैं ना कि सबसे आगे रहने वालों में से हो यहाँ पर। ये आपके भाग्य में लिखा हुआ है। आप जैसे रुक गए, वो उस ऐसे नहीं हो आप यहाँ पर रुकी, जैसे आपकी भाग्य में ये नहीं लिखा है कि कोई चीजें बस रुक गई, कि जैसे पैसा एक बार गया गया अब दोबारा नहीं आएगा यहाँ पर, ठीक है। या कुछ ऐसे सपने जो एक बार टूटे वो फिर से पूरे नहीं होंगे, वो पूरे, और आप खुद करोगे, ये आपके भाग्य में एक खुशी लिखी है, ठीक है। तो बिल्कुल भी उस चीज पर विश्वास करो आप अपने ऊपर यहाँ पर, ठीक है। मैं यहाँ पर चक्कर से देखती हूँ आपके लिए। डिसअपॉइंटमेंट एंड यस, आप है ना बहुत, जैसे जो भी मैं बोल रही हूँ ना, जिस चीज़ से भी आप दुखी हुए, परेशान हुए, तो ये जैसे कहते हैं ना कि आपके भाग्य में लिखा हुआ है कि जो भी चीज़ें चली गई हैं ना, जिसकी वजह जो भी आप सोच विचार करते हो वो उससे डबल ट्रिपल आपको आपके भाग्य में लिखा हुआ है कि वो मिलेगी आपको, ठीक है। एंड यहाँ pile number two, thank you universe, thank you so much. Krishna Tara माँ, माय गॉड, कौन कौन आए हो गॉड, हाय हाय, पाइल नंबर टू मान गई यार आपको आज तो मैं। Pile number two, green Tara, Lord Ganesha, infinity abundance, yes आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है कि अब आप पहले की तरह नहीं हो, आपको वो पावर है, वो सत्ता है, वो मूल मंत्र है आपके पास, जिससे आप हर खुशी को आप अपनी तरफ चुंबक की तरह खींच सकते हो। सबसे बड़ी बात है कि आप अबंडेंस को मैनिफेस्ट कर रहे हो। आपकी डेस्टिनी में लिखा, आपके भाग्य में लिखा हुआ है कि आपके पास एक टाइम पे इतनी इतनी फाइनेंशियली आप इतने स्ट्रांग होगे, इतना आप अर्न करोगे, इतने आप मजबूत और स्ट्रांग बनोगे जिसकी शायद आप कल्पना भी नहीं कर सकते, ठीक है। कृष्णा जी ने आपके जैसे कहते हैं ना लॉर्ड <laughs> गणेशा कन्नू आए हैं यहाँ पर, वो जैसे वो है ना आपके रास्ते के, मैं सच बताऊँ ना, आपकी खुशी के, आपके रास्ते के, आपके जो कुछ कुछ ऐसे चंद लोग थे जो आपको दुखी करते थे, वो जैसे कोई ऑप्टिकल्स थे, कुछ दुविधा थी आपके अंदर, सब रिमूव किए जा रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। और आपका जैसे कहते हैं ना एक सपोर्ट, एक उनका प्रेम, उनका आशीर्वाद आपकी तरफ यहाँ पर आ रहा है। और आपके लिए बोला जा रहा है कि आपको इसी तरीके से खुश रहने की ज़रूरत है, इसी तरह से एक्शन लेने की ज़रूरत है और इसी तरह से ज़िंदगी में आगे बढ़ने की यहाँ पर ज़रूरत है। और स्ट्रांगली अपने ऊपर, जैसे कहते हैं ना कि अपने अपने आप को कभी भी पीछे मत हटाना, हमेशा सिचुएशन के साथ लड़ना, लोगों से ज़्यादा नेगेटिविटी के साथ यहाँ पर लड़ना। कृष्णा जी आपको यहाँ पर यही बता रहे हैं, क्योंकि आपके भाग्य में लिखा है कि जितना आप जितना आप अपने आप को प्रूफ करोगे, जितना आप हिम्मत जुटाओगे, जितना आप जैसे कहते हैं ना कि सिचुएशन का सामना करोगे उतने ही निखरोगे। जैसे समय स्थिति आपको बताएगी कि बच्चे अगर स्थिति कहीं रुक गई है तो वहां से आपकी पावर का पता चलेगा, आपकी बुद्धि का, आपके ज्ञान का, ठीक है, कि अगर पता चलेगा। जैसे पहले क्या है ना, कोई आपको एवं ही चीटिंग करके चला जाता था, एवं ही धोखा देके चला जाता, लेकिन जैसे उस सिचुएशन में पड़ोगे तो लड़ोगे तो अब आपको पता आपके अंदर भी ज्ञान है, वो है कि इस सिचुएशन को भी आप फेस कर सकते हो, तब आप अपने ऊपर बिलीव करोगे। तारा माँ आपको यहाँ पर बोल रही है कि आप प्रोटेक्शन में हो, ठीक है। और अपनी जो भी आपने कोई जैसे कहते हैं ना कि भाग्य में, किस्मत में जो खुशियाँ लिखी होती हैं उन्हें भी एक्शन लेना पड़ता है, अचीव यहाँ पर करना पड़ता है। तो कुछ बाउंड्री आपने सेट कर रखी है तो उसे कट करो यहाँ पर, ठीक है। कोई लिमिट नहीं लगानी है अपने ऊपर किसी भी चीज़ की यहाँ पर, क्योंकि आपके भाग्य में जैसे वो ज्ञान है, वो बुद्धि है, वो नॉलेज है कि आपके भाग्य में जैसे पता नहीं कितनी खुशियाँ यहाँ पर लिखी है। तो बस एक्शन लो, बढ़ो और लड़ो, ठीक है। और कोई लिमिट मत रखो यहाँ पर, क्योंकि आपका भाग्य आपका साथ है, ठीक है। किस्मत आपका हमेशा साथ देगी, कभी रुकने नहीं देगी। ये कृष्णा ने आपके आपके भाग्य में ये खुशियां लिखी हैं। पाइल नंबर टू, तो पाइल नंबर टू मैं इस रीडिंग को यहीं पे क्लोज करती हूँ। आई होप आपसे रेजोनेट हो। अगर होती है तो please like, comment, subscribe and thank you, thank you so much and bye. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव।